ओम्श्री साई राम साई प्रेम वानी के हमारे आज की प्रसारण में आप सबका हार्दिक स्वागत है आज हम आप सबके लिए लेकर आए हैं सुमधूर कारिक्रमों की मनमुहक श्रिंखला आज के प्रसारण में आप प्रेमा वतार श्री सत्यसाई कारिक्रम के अंतरगत दिव्य जीवनी सत्यम शिवम सुंदरम पुस्तिका में वरने भगवान बाबा के अलोकिक जीवनकाल के कुछ प्रसंग एवं दिव्यानुभव के अंतरगत एक वारता सुनेंगे हम गान सरिता के तहत एक गीत भी प्रस्तुत करेंगे तो चलिए कारिक्रम का शुभारंब करते हैं अब प्रस्तुत है हमारा कारिक्रम प्रेमा वतार श्री सत्यसाई आज इसके अंतरगत हम दिव्य जीवनी सत्यम शिवम सुंदरम भाग दो पुस्तिका में वरने भगवान बाबा के जीवनकाल के कुछ प्रसंगों का एक भाग सुनेंगे वास्तों में जिस सज्जन ने अपने अज्यानवश बाबा को अपने समान प्रदर्शन करने वाले हट योगियों की श्रीणी का ही समझ लिया था और बाबा को एक बहु विज्यापित चमतकार के लिए चुनोती दी थी स्वैम अपने ही आप से धोखा खा गया और उसे लज्जित और अपमानित होना पड़ा उसके समर्थकों के नाटकी अढ़ंग से पासे पलड़ गए और पराजय का मुख देखना पड़ा बाबा ने इन लोगों के प्रयोजनों का विशलिशन करते हुए उन्हें स्वार्थ और अभिमान प्रेड़ बताया और कहा अहंकार तो अनेको अधोगामी प्रवृत्यों जैसे लोब, क्रोध, इर्शा, द्वेश और घ्रिना आदिका मूल बीज है अहंकार बुद्धी और विवेक पर छा जाता है और सत्य असत्य और असत्य और सत्य भाशित होने लगता है तथा मनुष्य अनैतिक आचरण की योर प्रवृत्त हो जाता है ताकि उसके बढ़ते हुए स्वार्थ और अभिमान की पूर्ती और त्रिप्ती हो सन 1966 में दशाहरे के अवसर पर बोलते हुए बाबा ने कहा बहुत से योगी पानी पर चलने का दावा करते हैं और दूसरों को इसके लिए चुनौती देते हैं लेकिन किसी योगी के लिए अभिमान, क्रोध, इर्शा, द्वेश और घ्रणा आदी दोशों पर विजय पालेना इस प्रकार के प्रदर्शन और प्रतिस परधा से कहीं बड़ी उपलब्धी होगी सन 1966 में क्रिश्न जन्माष्टमी के आउसर पर बोलते हुए बाबा ने श्रीन श्रद्धा और विश्वास वाले व्यक्तियों के संबंध में कहा था दूसरे लोग क्या कहते हैं इसकी और ध्यान मत दो केवल उसी पर विश्वास करो जो तुम स्वैम अनुभाव करो या अपनी आँखों से देखो जिससे तुम्हारे हिर्दय को शांती मिले आनंद प्राप्त हो वही सत्य है क्यूं दूसरों से पूछते फिरते हो कि कोई वस्तु मीठी है या नमकिन जब एक बार तुम स्वैम उसका स्वाद ले चुके हो तो किसी दूसरे के कहने पर जो वस्तु के संबंध में विवात खाड़ा करने के लिए मिथ्या दोशार उपन करता है अपनी अनुभव जन्य धारना को क्यूं बदलते हो अरे अपने अनुभव की पुष्टी करने के लिए उसे थोड़ा और चखो अपनी जीव पर रखो और उससे सारा विवात समाप्थो जाएगा जो कुछ हिर्दै से अनुभव करते हो वही अपनी वानी से कहो अपनी अंतर चेतना के विरुद्ध जूटी गवाही मत दो साथ बैठे लोगों की राय के अनुसार अपनी राय मत बनाओ ऐसे पापी और दुष्टों के प्रती इतनी दया और प्रेम भगवान के अतिरिक्त भला कौन प्रकट कर सकता है बाबा ने अपनी निंदा करने वालों को छमा कर दिया और कहा कपड़ों के कीड़ों का तो कपड़ों को काटने का स्वभाव ही होता है क्या करें बिचाले वे अपने आपको रोक नहीं सकते क्योंकि इसके लिए उनके अंतर से जो हूख उठती है उस पर नियंतरन रखने के लिए उन्हें कोई शिक्षा नहीं दी गई है जो भी कोई उनके दाइरे में आ जाता है उसके निंदा करने लगते हैं कपड़े का कीड़ा ये नहीं देखता कि साड़ी है या कोट सूती है या उनी अथवा रेशमी इसलिए बाबा ने कहा ये प्रसंदता की बात है कि उन्हें मेरे प्रती गाली गलोज करके खुशी प्राप्त होती है मेरा तो देश यही है सब मनुश्यों को सुखी करना यदि ये लोग इस प्रकार के साधनों को अपना कर प्रसंदता प्राप्त करते हैं तो आप उन्हें क्यों मना करते हैं, क्योंकि वो तो उनका जन्मजाद स्वभाव है, मुझे प्रसंदता है कि इस प्रकार के दूशित काले कागज निकाल कर उन्हें जो आय होती है, उससे वे अपने इस्तिरी बच्चों का पेट पालन करते हैं, आप लोगों को क्यों दुख और भंगिमा, उनकी वानी और विचार आदि सब में प्रेम समाया है, तभी तो उन्होंने इन जूट के व्यापारियों तक कुछ शमा कर दिया, और भले लोगों को इनके सुधार के लिए प्रार्थना करने की सलाह दी, बाबा ने कहा, देर सबेर कभी न कभी उन्हें पश चलेगा, कि वो रास्ता भूल कर भटक गया है, तो रुक जाएगा, और पीछे लोटेगा, और जब तक सही मार्ग नहीं मिल जाएगा, खोजता रहेगा, सन 1966 में दशहरा के आउसर पर ऐसे लोगों के संबंध में बाबा ने कहा था, ऐसे लोगों के लिए प्रार्थना करो की उनमें परिवर्तन हो, और वे सज्जन बनें, सात्विक मार्ग को अपनाएं, उनका अंधापन दूर हो, वे अपना सही मार्ग देख सकें, उनकी जहवा सत्यकार असास्वादन करने में समर्थ हो, इन पथभरष्ट भूले भटके लोगों को भी अपना प्रेम दो, जिस दूशित रक्त को चूसती है, जब वो रक्त पीकर त्रिप्त हो जाती है, तथा और अधिक रक्त नहीं चूस सकती, तो स्वैम उस अंग को छोड़कर अलग हो जाती है, इसी प्रकार जब लोगों के पेट भर जाएंगे, तो वे स्वैम ही दूर जा पड़ेंगे, जब पा करते हैं, तो जिन लोगों का जूट ही ओढ़ना और जूट ही चबेना होता है, वे इस जूट को खरिदने के लिए पैसा खर्च करते हैं, बाबा ने कहा कि इन निंदकों से और भी रचनात्मक लाव होता है, जब खलिहान में फसल को काटने के बाद अनाज से भूसे को अल प्रच को इकठा करके भंडार में रखते हैं और फिर उसकी रोटी बना कर खाते हैं, जिससे हमें शक्ति प्राप्त होती है, ये लोग हवा करते हैं, बरसाते हैं भूसे से अनाज को अलग करने के लिए, उन्हें अनाज नहीं भूसा बटोरना है, जिनके विश्वास की से गहरी और मजबूत होती हैं, वे तनिक भी नहीं हिलते, तथा और अधिक सुद्रह और सबल हो जाते हैं, सन 1966 के मई माह में बाबा दस दिनों तक मैसूर राज के सुन्दर परवतिय जिले कुर्ग में काफी के बागानों में रहे, कुर्ग खेल कुद और लड़ाई के अग्रणी रहने वालों का घर है, कुर्ग के लोग निर्मल हिर्दै और आतित्थे सत्कार करने वाले होते हैं, बाबा के दर्शनों के लिए बड़ी दूर दूर से लोग उचे नीचे दुर्गम पहाडी मार्गों से होकर आए, बाबा ने प्रत्येक को अपने स्मित मुसक और आशिरवात से कृतार्थ किया, बाबा ने कुर्ग के बहुत से घर भी देखे और उन्हें अपनी उपस्थिती से प्रकाशित किया, जिस बंगले में बाबा ठहरे थे, वहां सदा कारों और बसों का ताता लगा रहता था, और दूर दूर से लोग आते रहते थे, वहां अभी कुर्ग की बहाती प्राता और संध्यकाल में भजनों का कारिक्रम होता था, जिन में हजारों लोग सामोहिक रूप से भगवान के नाम के संकीर्तन और यशोगान का आनंद लेते थे, और बाबा के दर्शनों का सौभाग्य पराप्त करते थे, बाबा ने वहां कहा थ था, मेरे यहां आने की कोई योजना नहीं थी, किन्तु इन लोगों का सौभाग्य मुझे यहां खींच लाया, वहां से बाबा मदुराई नगर पधारे, जहां भक्तों ने साही बाबा मंदिर के चारोर एक उपनगरी का निर्मान कर लिया है, और उसे बाबा के प्रतीश स मानपूर्ण आभार अभिव्यक्ती में सत्त साही नगर एक्स्टेंशन नाम दिया है, तीन दिनों तक सायंकाल तामिल नाडू के पंडितों के प्रवचन हुए और बाबा ने अपने अध्यक्षी भाशनों में उनके द्वारा कही हुई बातों की व्याख्या की, मानसुन क पहली वर्षा के साथ ही बाबा प्रशान्ती निल्यम पहुँचे, गुरु पॉर्णिमा का अवसर था और लगभग दस हजार लोग दर्शन के लिए कत्रित थे, बाबा ने प्रत्येक को अमरित की कुछ बूंदे दी और साथ ही चितावनी भीदी की, जिस जिवा से अमरित रहने वालों को तथा उन लोगों को जो वहां ठहरते हैं सुविधा रहे, बाबा ऐसे औसरों को भी आध्यात्मिक सत्संग का रूप दे देते, उस अवसर पर बाबा ने कहा कि इस बैंक में रुपया दो और रुपया लो, लेकिन आध्यात्म के बैंक में केवल प्रेम दो और प्रेम लो बाबा ने आगे कहा कि उस बैंक में भी जमा होता है और उसका हिसाब किताब गोपनी ये रखा जाता है छोटी सी छोटी वस्तु भी सुचारू रूप से जमा की जाती है और हिसाब रखा जाता है चाहे वो विचार, कार्य, शब्द, व्यवहार भलाई, बुराई, इर्शा, द्वेश, आदी, गून और दोश क्यूं नहूं ततकाल सभी कुछ जमा हो जाता है और हिसाब रखा जाता है अपनी स्वैम की सुरक्षा के लिए थोड़ा बहुत कुछ तो बचाओ यहाँ जमा में धन लेते हैं वहाँ ध्यान की पूझी जमा करवानी होती है बाबा के द्वारा कहा गया एक-एक शब्द प्रकाश की कौन्ध थी जिससे सत्य प्रकाशित और उजागर होता था अभी आप सुन रहे थे हमारा कारिकम प्रेमा वतार श्री सत्य साई आज दिव्य जीवनी सत्यम शिवम सुन्दरम भाग दो पुस्तिका में वरनित भगवान बाबा के जीवन काल के अलोकिक प्रसंगों का एक भाग प्रस्तुत किया गया था साई प्रेम वानि भगवान श्री सत्य साई बाबा का दिव्य संदेश अब हिंदी में अब प्रस्तोत है हमारा कारेक्रम दिव्यान भव आज इसके अंतरगत हम भगवान बाबा के पूर्व विद्यार्थी एवं श्री सत्य साई विश्व विद्याले के प्रबंध विभाग में पदस्त प्रख्याता डॉक्टर श्रीमान दीपकानन जी के अनुभवों का एक भाग सुनेंगे एक बार इस प्रकार हुआ कि हम यहाँ पर नर्सिस क्वार्टर्स बन रहे थे यहाँ पर हमारे सुपर हॉस्पिलिल के बास में और साई मनोन मही नर्सिस क्वार्टर्स के नाम से तो भगवान वहाँ पर जब कारे चल रहा था तो भगवान बाबा को एक दिन लगा कि उनको जाकर उन सब जो वरकर्स हैं जो वहाँ पर कारेरत हैं इंजीनियर्स हैं उन्हें आशिरवचन देना चाहिए उनको आशिरवाद देना चाहिए बाबा जा रहे हैं वहां पर बाबा की गाड़ी आकर खड़ी हो गई तो जैसे ही भगवान बाबा चड़ने लगे तो मैं और मेरे साथ में जो मरा स्टूडेंट मेरा मित्र बैठा बहुत था हम बहुत प्रातन अगर लगे भगवान हमें भी एक सौफसर दीजिए हमें भी सौफसर दीजिए तो भगवान बाबा ने हमारी ओर देखा और बोला आज आज़ाओ तो हम भगवान बाबा की गाड़ी में बैठकर शत्य शत्य दीद भाईया भी थे और हम चारों जो हैं हम वहाँ पर गए और वहाँ पर भगवान बाबा ने इतने तहे दिल से सब मतलब वोकर्स जो हैं जो वहाँ पर जो कारे कर रहे हैं जो लेबर हैं भगवान बाबा ने इतना प्यार दिया, सबको पादनमस कर दिया सबको कभी किसी को धोती, किसी को सारी दे के भगवान बाबा ने इतना उनको कृतार्ट कर दिया उसके आने के बात नहीं तो इस प्रकार जो है इसलिए हमारे मन के अंदर में यही था कि हमको पिएजडी चाहिए ही चाहिए फिर भगवान बाबा ने जब हमें यह सुअफसर दिया पिएजडी का, तो मेरे खाल से वो जीवन का बहुत बड़ा सुअफसर था और उस समय तक पिताजी भी आ गये थे हमारे पुटापर्ती उनकी आने का तो उनका एक और ही कहानी है क्योंकि वो अभी-अभी रिटाइर हुए थे अपने NCRT से जो की National Council of Education Research and Training जो की CBSC syllabus की बुक्स बनाती है उनका देलीमन का आफिस था अभी-अभी रिटाइर हुए थे, तो वो उस साल पुटापर्ती में आए तो जबी भी दर्शन में भगवान बाबा आते और जहां पर बैठा होता मैं तो किसी ना किसी मेरे पडोसी बैठे वे किसी अध्यापक से कहते देखो, हमारा जो एरिटर है नर्सीमन अभी तो बहुत बुजर्ग हो गए है, उनसे कारे नहीं हो पा रहा है हमें एक नए एरिटर की ज़रूरत है कोई तुमको मालूम होता बताना तो मेरी ओर देखते पर मुझे कुछ कहते नहीं तो समय हमारे पिता जी सेवा के लिए आए वे थे मैंने का पिता जी बाबा तो रोज में देखके कुछ न कुछ इंडिकेशन दे रहे हैं कि शायद वो आप के लिए कुछ बात कर रहे हो तो भगवान बाबा ने कुछ उस बारे में कहा नहीं तो हमने एक एप्लिकेशन लिखी और पिता जी ने चरिंजी राव सर को वा एप्लिकेशन दे दी उसके बाद में कुछ हुआ नहीं करीब चार मेहीं ने बीद गए अचानक कि भगवान बाबा एक दिन मेरे पास में लाइन्स की बीच में से आए मेरे पास में आके खड़े हो गए तो मैंने भगवान बाबा को मैं अपने खुटने पे खड़ा हुआ हाँ जरूरत है उन्हें फॉरन बलाओ और इमीजेटली मैंने जाके फोन किया पिताजी को कि आपको भगवान बावा बला रहे है एडिटर की पोस्ट के लिए आप जल्दी आ जाए है और पिताजी हमारे कारे समेटने में उनको आने में दिन लगे अब मेरी ये परिशानी की भगवान बावान रोज पूछ रहे है कि कभी आएगा फादर कभी आएगा फादर पिताजी ने टिकेट बुक कर आए ट्रेन की और फ्लाइट भी नहीं आए तो मेरे लिए यहां बड़ी बना दिया और उनके आते ही उनको संपादम की शेतर में उनने कारे दिया सेवा करने का मौका दिया और घर दिया और अपनी गाड़ी उससे में थोड़ा उनकी कमर में दर्थ था तो हमेज़ रोज अपनी गाड़ी उनको छोड़ने के लिए दर्शन के लिए भगवान भावा भेजते थे सर पता नहीं आपने अभी इसने उसमें इसका जिक्र किया या नहीं किया शायद मैं भूल गया हूँ लेकिन तब भी मैं जानना चाहूंगा कि भगवान के साथ आपके परिवार को जो इंटरव्यू कभी मिला हो कि आपने तो बताया कि बहुत सारे इंटरव्यू आपको अल्मोस डेली बेसिस पे मिले हैं जब आप वो ड्रामे ड्रामे के लिए रोल भगवान ने सुनिश्चित किया था इस प्रकार के पारिवारिक सेटिंग में कोई इंटरव्यू जब भगवान में के साथ मिला हो उसका अनुभव कैसा था पहली बार माता पिता के साथ हमारे धरती के माता पिता और हमारे जगत पिता उनके साथ हमारे बैठने का वारतालाब में आपका कैसा अनुभव रहा उसके बारे में थोड़ा सा बताईए तो हमें बहुत सारे इंट्रिव्य मिले सर परिवार भी और जब पहला इंट्रिव्य हुआ जब माता जी उस समय यहां पर नहीं है पहले पिता जी आ गए माता जी को कि वारे मैंने पूछा भगवान से भगवान ने का देखो उनकी गौवर्मेंट जॉब है इसलिए उनको रिटाइमेंट सही से लेना पड़ेगा वरना उनकी पेंशन में गड़बड होगा इसलिए आप माता जी को खवर भेजिए कि मैं उनके साथ हूँ हमेशा और वो सही प्रकार से जो है सही तरीके से अपना रिटाइमेंट ले तो जैसे हमारी माता जी भी यहाँ पर आ गए भगवान बाबा ने हमें इंट्रीव रूम के लिए बलाया और उस समय इंट्रीव को में लेने के बाद में पिता जी को आशिर विशन देने के बाद में माताजी की सारे प्रश्टों के जवाब देने के बाद में और माताजी के पास में हमेशा बहोत सारी photo rained हुआ करती थी और बाबा कहते है कितना photo लेकर आता है मा कितना photo लेकर आता है हमेशा हुआ 10, 12 मा कहते है सौमी मैं अपने लेने नहीं मांग जी हूँ तो भगवान बावा ने बोला इसका English में translation कभी होगा उसने गा स्वामी में निग्लिजी आती ही नहीं है मैं कैसे करूँगी बावा तुमारा लड़का जो पीच्डी करता है पीच्डी के बाद में translation करता है तो उसके किताब का मैंने अनुवाद किया अंग्रेजी के अंदर में, अब उसका अनुवाद कई भाशाओं में हो चुका है, तेरा तुझको और पंट, तो माता जी के कई कुंडलनी के अनुभव हैं, जो की बहुत ही अलग प्रकार से अनुभव हैं उनके, और कोडे किनाल के अंदर में भगवान बाबा ने मुझे द हमेशा हमें, ऐसा फैमली हमेशा हमें बुलाए करते थे, सर फिर भगवान के विश्विद्याले में अध्यापन का सुवसर आपको कैसे आया, जब पीएजडी भी खतम होने आ रही होगी, तब कुछ फिर से आपको लगा कि फिर से आपको इंटेंस साथना करनी बढ़ेगी यह पहले ही रास्ता क्लियर हो गया था, कुछ सुनिश्चित हो गया था कि भगवान के विश्विद्याले में ही अफसर मिलेगा नहीं, ऐसा सुनश्चित कुछ नहीं होता है भगवान बाबा के साथ में, भगवान कहते हैं मेरा जो तुमारे साथ में रिष्टा है, वो भक्त का नहीं है, तुम कहते हो कि तुम मेरे भक्त हो, पर मैंने कभी कहा है कि तुम मेरे भक्त हो, मैंने तुम में लिखके दिया, गर जब तुम्हारे मन में भक्ति नहीं है, जब तुम्हारे मन में अविश्वास है, और भक्ति का मतलब क्या है, सरंडम, मतलब कि समर्पन करते हम, तभी तो भक्ति है, जिसमें विभक्ति नहीं हो, बाबा कहते हैं, वोई तो भक्ति है, जब हम 24 गंटे भगवान बाबा को करें तो वह जो मैंने आपको बताया था कि जिस बच्चे को भागान बाबा ने आशिरवाद दिया और बोला कि मैं तो में फॉर्मल ले देता हूं लवू नवू नाओ का तो वह लव क्या है भागवान कहते हैं कि वह लव तो ऐसा लव होना चाहिए वह प्रेम तो ऐसा प्रे सुनने के लिए उन्हें अफ्तार लिया है तो कैसे नहीं सुनेंगे हमारी प्रात्मा को इसलिए जब मैं हम पीएच्डी कर रहे थे तो उसके बाद में हमारा बागान बाबा ने हमें पहले ही क्या दिया था कि वह हमें कुछ ना कुछ कार्य देंगे अपनी संस्तान के तो आप सब बच्चों में एक हो आपको विशेश त्थान या वो नहीं होता है कि आपको भगवान दुबार अलग से बलाएंगे या आपके साथ में कुछ और वार्तर लाब करेंगे या कई आरो आपको ले जाएंगे अइसे कुश नही होता है उसमें समानता होती है उसमें पर भगवान बाबा ने हमारे उस वाले बैच को 2003 के अंदर में हमारे उस वाले बैच को एक विशेश स्थान दिया हमें अलग से कमरा दिया गया और जबी भी हम जा रहे होते थे दर्शन के लिए अंदर बुला लिया करते थे और हमें कभी खिला बाबा ने बुरक अथा का introduction किया था ड्रामा के अंदर में पर जिन बच्चों को गाना था वही बुरक अथा के steps भी कर रहे थे पर जब वो गाते तो वो नाशना भूल जाते जब वो नाशते तो उनका गाने का स्वर बगड़ जाता तो वो करी नहीं पा रहे थे और उस समय बड़े विश्यों को अपनी उपर में लेके लागों भक्तों को सनक्षन किया था उस समय हमारे सामक्ष बैठे वे थे और बगवान बाबा जैसी वो उन्होंने गाना और शुरू किया बुरक अथा का रहसल शुरू किया तो वो उन्होंने ठीक से कर नहीं पाई तो भगव भगवान बाबा ने अपना हाथ बढ़ाया और मेरा हाथ पकटकर खड़े हो गया और कहा थोड़ा पीछे जाओ तो हम पीछे चले गए तो भगवान बाबा ने पांडुरंग की तरह से बुरक अथा के स्टेप में अपने कमर पे हाथ रखकर भगवान बाबान ने अपने तूटे हुए कलोए के अपने हिप से ही नाषणा शुरू कर दिया, उन बच्चों को दिखाने के लिए, अब ये देखें अभी शेक भगवान बाबा को उसमें कितना कष्ट था, भगवान बाबा चलने ही पारे थे बिना सहरे के, मर सिरब बच्चों को सिखाने के लिए वो नाशनी को तयाहर है, चाहे उनका खुद ही उनको इतना कष्ट हो रहा हो, तो पर भगवान बाबा जब बैठे, तो हमको बहुत बुरा लगा कि भगवान बाबा ने थोड़ा सिखाने के लिए इतना कष्ट सहा होगा, तो भगवान बाबा ने बात को आई गई कर दिया, अग उनको वहाँ पर ड्यूटी के लिए जॉइन करना है, तो उनका बाबा आप कुछ न कुछ तो तरकीब निकाले कि हमको जाना ना पड़े और हम आपके सानित दिन में कुछ दिन और रह सकें, बगवान बाबा ने जैसे मैंने कहा, बच्चों के साथ हैं भगवान बाबा बिलाया और कहा, देखो, पुटा परती के प्रिंसिपल को आप मैसेज भिजवार दो, कि जो सारे डिसर स्कॉलर्स हैं ना, आज से भगवान बाबा की सेक्यूर्टी ड्यूटी पर उनको अपॉइंट किया गया, लग गया है उनको, तो हम सब लोग सुनके हासे लगे, कि ज जो भगवान पूरे प्रहमान का सनउक्षण करना है, हम उने क्या सनख्षण देंगे, अपर भगवान बाबा का, ने, आप तुम आज से ड्यूटी पर हो, तुम दो लड़के, जो मेरे कमरे में सो जाना, तुम दो बाहर सो जाना, बाकी तुम अचारपां जो तुम नीजे थी कि भगवान बाबा ने कई विद्यार्थियों को ऐसा सुवसर्दिया है कुछ कुछ समय के लिए तो कभी हमको सोचके भी बहर था और बाबाबा ने अचाना किसे कह दिया तो बिलकुली कोंकि मिरा और मदर इश्वर, हम आके सोने की चेंज देंगी सब को, मतला हमने कुछ कहानिया सोनी हो थी, भगवान बाबा के कमरे में कई चमतकार होते हैं, तो पहला दिन भगवान बाबा ने बोला छे बज़े मेरे कमरे के बाहर पहुंचाना, छे बजने में पांस मिन्ट पे, भगवा आके विश्राम डिरेक्टी करते हैं अपने कमरे में तो हम लोगों को बड़ी उतकंठा दे कि अब क्या होने वाला है आज भगवान बाबा के सानेदे में हम सोएंगे तो क्या होने वाला तो हम दोनों बच्चे बच्चों के सेर पास-पास में थे और तांगे दूर की तरफ म तो हम दोन थोड़ा बहुत वारतला आप आपस में कर पाई भगवान बाबा थोड़ी से दूरी पे थे अपने विस्तर पे तो हमने कहा बच्चे एसा करो तुम जगाते रहना एक दूसरे कुछ में नजर में आये ना कोई भी तुमको और कुछ वानी सुनाई दे कुछ ना तो हमने ब्रश करके और कुल़ा करके भगवान बाबा आगे फिर बीस Woolजाते बत्तर गवान बाबा थो एक शण के लिए नहीं कितने लोकों में विच्षरते रहते रहते पर भगवान बाबा शनभर के लिए भी नहीं सोते हैं, कैसे सोएंगे, अगर भगवान सो जाएंगे तो इस ब्रहमार्णा क्या होगा, यह तो लुपती हो जाएगा, तो हमने पहले दिन हुआ, ऐसा कुछ हुआ नहीं जो हम सोच रहे थे कि होने शायद हो, तो हम लोग अपन भी नहीं कर सकते हैं, उनका नमसकार भी नहीं ले सकते हैं, उनके नजदीक भी नहीं जा सकते हैं, भगवान बाबा बहुत ही स्ट्रिक्ट रहते हैं अंदर, आप यह समझे कि अगर आपके सत्यजीत भाई जो हैं, वो बाबा से रोज बात कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, बाबा शायद उसे सालों साल भी बात ना करते हो जूटी करनी है और जो कहा कि उतना करना है बस आगे परशने जवाब नहीं और या कुछ परती उपर नहीं और हम लोग ने दूर दूर से नमसकार ऐसे कियो और हम भागे बाहर को तो आप साई रात तो हम सोई नहीं इस आशा में कि कुछ नब कुछ विजित्र होने वाला है दिव्य या भव्य होने वाला है कुछ होआ नहीं तो हम आके जो है हमको थोड़ी जगा मिली सोफे की उपर में जिस कमरे को हम सब लोग बच्चे रह रह रहे थे तो मैं सोफे में जाके मैं लेट गया चलो अब थोड़ी बहुत नीद पूरी कर लें सुबह चार वजे के बाद में जैसे ही मैं लेटा अभिशेक वैसे ही एकदम एक विजिन आना शुरू हुआ और विजिन के अंदर में आतिश बाजी चल रही है बहुत से रंगों की आतिश बाजी पीले लाल हरे गुलाबी वॉयलेट कलर्स की बहुत अलग अलग तरीके की आतिश बाजी चली जा रही है चली जा रही है पांच मिंट छे मिंट हो गए और इतनी इतने सुन्दर रंग इतना उनका अच्छा नूर की मतला वो जैसे हम प्रकाश को देखते हैं साधारनता वैसा प्रकाश नहीं कोई दिव्य प्रकाश और यह सब चल रहा है और उसके बाद में मैं देखता हूं कि मेरे मन क्याओं को से देखता हूं कि मेरे पिछले पांच और छे मानव जन मैं अपने पिछले जनम के अंदर में कैसा था उसके पिष्ले के अंदर में कैसा था, ऐसे करते करते मेरे पांच-छे मानव जनम है, उसके बाद में नजरी नहीं आ रहा है, बहुत दूर चला गया, वो द्रिश्य, तो फिर मैं अचानक उठके मैं खड़ा होता हूँ, और मैं अपने बिस्तर पर बैठता हूँ, सोफे बैठता सोचता हूँ कि ये क्या हुआ, अचानकी मेरे मन में ये दुबारा से अनुभव कौंता है, कि कोडे कनाल में उस सब्धाल भगवान बावा ने भगवान बुद्ध की एक मूर्ति का स्रिजन किया था, और भगवान बुद्ध जो हैं ध्यान कर रहे हैं, उनकी हातों की उप के ध्यान करने के समय में इस अमृत करश का, तो कोई जवाब नहीं दे पाया, अगवान बुद्ध देखो हमारी नाभी के अंदर में ही हमारे पूरु जन के सब समस्कार रहते हैं, और यही उसके भेदन के बाद में ही हम अमृत से पुत्तरह कैला सकते हैं, जब हमारा ध्य कि अहें ध्यार शक्र में, जो जो की हमारे शानती का केंदर है, और यहां हम्यार सहस्तरार में जो की आनंद का केंदर है, perchा वाबन ने ओपर उपर उठने के बाद में ही शक्ति की हमारी हम अमृत से पुत्तरह कहलाते हैं, इसलिए यह अमृत कलश नाभी में रहता है, और ह वही भगवान बाबा के वचन याद आए तो फिर मुझे लगा शायद कि ये मनिपुर्ग चक्र का भगवान बाबा के सानिद्धि में रहने से उनकी शक्ति के साथ में कुछ समय रहने से ये मुझे अनुभव हुआ है अभी आप सुन रहे थे हमारा कारिक्रम दिव्यानुभव आज इसके अंतरगत भगवान बाबा के पूर्व विद्यार्थी एवं श्री सत्यसाई विश्व विद्याले के प्रबंध विभाग में पदस्त प्रख्याता डॉक्टर श्रीमान दीपकानन जी के अनुभवों का एक भाग प्रस्तुत किया गया था प्रेम रसिस सराबूर साई प्रेम वानी का ये प्रसारण यहीं समाप्त होता है उम्मीद है हमारा आज का कारिक्रम आपको पसंद आया होगा अपने सुझाओं को हम तक जरूर भेजें हमारा वाट्सअप नमबर है 9393 258 258 93 958 258 हिंदी भाषा में हमारी ये सभी प्रस्तुतियां यूट्यूब पर भी उपलब्ध है इन्हें वहाँ देखने या सुनने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अपने सुझाओं देना ना भूलें भक्तगन जिस प्रकार गंगा जी का जल गंगा जी से लेकर गंगा जी में ही खड़े रहकर गंगा जी को ही अर्पित करते हैं उसी प्रकार हे स्वामी आपकी प्रेणा और नियंत्रण में बना ये प्रसारण आपको ही समर्पित है हम आपसे ऐसे ही शुब अफसर पाते रहें इसी कामना के साथ ये प्रसारण समाप्त करते हैं धन्यवाद और सप्रेम साहिराम प्रसारण समाप्त करते हैं